Hello friends, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में फ्रेंड्स हम नंबर फॉर्मेशन सीख रहे हैं, यानी कि अगर हमें कुछ डिजिट्स गिवन है तो हम उन डिजिट से सबसे बड़ा नंबर, greatest number या सबसे smallest number कैसे फॉर्म कर सकते हैं, आज हम ये सीखने वाले हैं। So let's start. Question 1 is, use the given digits without repetition and make the greatest and smallest 4-digit numbers. Students, इस क्वेश्चन में हमें ये चार डिजिट्स गिवन हैं, 2, 8, 7, 4। इन चारों डिजिट्स को यूज करके हमें greatest और smallest 4 digit number form करना है, बट विदाउट रेपिटेशन, यानी हमें इन डिजिट्स को रिपीट नहीं करना। तो आइए सबसे पहले greatest 4 digit number form करते हैं इन चारों डिजिट्स को यूज करके। greatest number बनाने के लिए हम सबसे पहले सबसे बड़ा डिजिट लिखेंगे और फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा डिजिट और फिर सबसे छोटा डिजिट। तो सबसे बड़ा डिजिट क्या है? 8। इससे छोटा डिजिट क्या है? 7। उससे छोटा क्या है? 4। और सबसे छोटा क्या है? 2। तो हमें नंबर मिल गया है 8742। This is the greatest number. अब स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर बना लेते हैं। स्मॉलेस्ट बनाने के लिए सबसे पहले हम सबसे छोटा नंबर लिखेंगे, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फिर उससे बड़ा। तो सबसे छोटा डिजिट क्या है? 2। 2 से बड़ा क्या है? 4। फिर बड़ा कौन है? 7 और उससे बड़ा है 8। तो हमारा smallest number बना 2478। अब नेक्स्ट पार्ट में हमें ये different set of digits given है, इन्हें यूज करके हमें greatest and smallest 4 digit number form करना है, अगेन विदाउट रिपीटिशन। तो आइए greatest number फॉर्म करते हैं। सेम ही टेक्निक यूज करेंगे। greatest number बनाने के लिए सबसे पहले बड़ा डिजिट लिखेंगे। सबसे बड़ा डिजिट कौन है? 9। फिर 9 से छोटा क्या है? 7। 7 से छोटा क्या है? 4। और 4 से छोटा है 1। तो ये हमारा greatest number बन गया। अब smallest number बनाने के लिए सबसे पहले सबसे छोटा डिजिट लिखेंगे। क्या है वो? 1। 1 से बड़ा क्या है? 4। 4 से बड़ा 7 और 7 से बड़ा 9।
तो ये बन गया हमारा smallest number. तो स्टूडेंट्स, इन चारों डिजिट को यूज करके हमने greatest और smallest four digit numbers form कर लिए हैं। आइए अब इस क्वेश्चन का नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। अब हमें ये चार डिजिट्स दिए हुए हैं फोर सेवन फाइव जीरो और इन डिजिट्स को विदाउट रिपीटिंग हमें greatest और smallest four digit number create करना है, राइट? तो सेम मेथड यूज करते हैं। सबसे पहले greatest number बनाते हैं। greatest number बनाने के लिए हमें इनमें से सबसे बड़ा डिजिट लिखना होगा। तो कौन सा सबसे बड़ा डिजिट है यहाँ? सेवन। अब सेवन से छोटा डिजिट क्या है? फाइव। और फाइव से छोटा डिजिट क्या है? फोर। और फोर से छोटा है जीरो। तो ये हमारा बन गया seven five four zero. So this is the greatest number with these given digits without repetition. अब हम स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाते हैं। तो उसके लिए हम सबसे पहले सबसे छोटा डिजिट लिखेंगे, वो है जीरो। फिर जीरो से बड़ा डिजिट क्या है? फोर। फोर से बड़ा है फाइव और फाइव से बड़ा सेवन। बट स्टूडेंट्स, इस नंबर को देखिए, ये तो थ्री डिजिट नंबर बन गया फोर हंड्रेड फिफ्टी सेवन और हमें तो बनाना था फोर डिजिट नंबर। तो अब हम क्या करेंगे? इन क्वेश्चंस में हम नेक्स्ट स्मॉलेस्ट डिजिट से स्टार्ट करते हैं। So instead of zero we will start with the next smallest digit which is four. Four के बाद हम जीरो लिखेंगे और फिर फाइव एंड देन सेवन। तो ये हमारा स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बना है फोर जीरो फाइव सेवन। तो स्टूडेंट्स, इन क्वेश्चंस में जहां डिजिट जीरो भी गिवन है, ऐसे क्वेश्चंस को ध्यान से सॉल्व करिए, बिकॉज नॉर्मली स्टूडेंट्स ऐसे क्वेश्चंस में मिस्टेक कर देते हैं। Now let's see the next part of this question. These are the set of digits और इन्हें यूज करके अब हमें फिर से greatest और smallest four digit number create करना है। तो आइए जल्दी से इसे सॉल्व करते हैं। सबसे बड़ा डिजिट है seven, next is six, next digit is two और आखिरी में सबसे छोटा डिजिट आएगा वो है one. So seven six two one is the greatest number here. अब smallest number बनाते हैं, उसके लिए हम शुरू करेंगे सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट से, फिर उससे बड़ा है टू, Next is six and then seven. So one two six seven is the smallest number. Now next part is five four zero three. तो ये चार डिजिट्स हमें गिवन है। Again we have to make the greatest and smallest four digit numbers without repetition using these given digits. तो सबसे पहले greatest number बनाते हैं, उसके लिए हम सबसे बड़ा डिजिट लिखेंगे, वो है फाइव। फिर फाइव के बाद क्या आएगा? फोर, उसके बाद थ्री और आखिरी में जीरो। तो ये बन गया हमारा greatest number five four three zero. अब हम बनाएंगे स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे एक डिजिट जीरो है, राइट? तो अगर हम जीरो से नंबर स्टार्ट करेंगे और आगे नंबर लिखेंगे थ्री फोर फाइव, तो स्टूडेंट्स देखो फिर से ये क्या बन गया, थ्री डिजिट नंबर बन गया ये थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव। तो ये तो गलत हो गया, हमें तो बनाना है फोर डिजिट नंबर। तो इसके लिए क्या बताया था मैंने? यस, हम नेक्स्ट स्मॉलेस्ट डिजिट को स्टार्ट करेंगे। So we will start with three. Three के बाद लिखेंगे जीरो, फिर लिखेंगे फोर और आखिरी में लिखेंगे सबसे बड़ा डिजिट जो है five. So three zero four five which is the four digit number is the smallest number. अब क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। Question is now make the greatest and the smallest four digit numbers by using any one digit twice. और इसमें हमें सेट ऑफ डिजिट्स गिवन है थ्री एट सेवन। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमें greatest और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर ही क्रिएट करने हैं, पर हम किसी भी डिजिट को दो बारी यूज कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इन क्वेश्चंस में हम कैसे नंबर्स फॉर्म करेंगे। तो स्टूडेंट सबसे पहले greatest four digit number create करते हैं। अब हमें ये तीन डिजिट्स को यूज करके फोर डिजिट नंबर बनाना है और हम कोई भी डिजिट दो बारी लिख सकते हैं। तो greatest number फॉर्म करने के लिए किस डिजिट को हम दो बारी यूज करेंगे? जो डिजिट सबसे बड़ा होगा उसी को यूज करके तो greatest number बनेगा। तो इनमें से कौन सा सबसे बड़ा डिजिट है? एट। तो एट को हम दो बारी लिख देंगे, उसको दो बारी रिपीट करेंगे, एट एट। अब एट से छोटा डिजिट है सेवन और सेवन से छोटा है थ्री। तो ये बन गया हमारा greatest number eight eight seven three.
अब स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाना है। तो smallest four digit number create करने के लिए जो सबसे छोटा डिजिट है, हम उसको दो बारी यूज़ करेंगे। तो सबसे छोटा डिजिट है थ्री फिर से लिखेंगे थ्री अब थ्री से बड़ा क्या है? सेवन और सेवन से बड़ा है एट तो ये बन गया हमारा four digit smallest number three three seven eight. Let's solve the B part of this question. यहाँ डिजिट्स गिवन है नाइन ज़ीरो फाइव। इसमें भी हमें greatest और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर ही फॉर्म करना है और हम किसी भी डिजिट को दो बारी यूज़ कर सकते हैं। तो greatest फोर डिजिट नंबर बनाने के लिए हम सबसे बड़ा डिजिट दो बारी लिखेंगे। सबसे बड़ा डिजिट है नाइन तो लिखिए इसको दो बारी और फिर इससे छोटा है फाइव और फाइव से छोटा है ज़ीरो तो ये बन गया nine nine five zero which is the greatest number. अब स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाते हैं। उसके लिए सबसे छोटे डिजिट को दो बारी लिखते हैं, वो है ज़ीरो तो लिखिए ज़ीरो को दो बारी। अब ज़ीरो से बड़ा है फाइव फाइव से बड़ा है नाइन। पर स्टूडेंट्स ये तो टू डिजिट नंबर ही बना फिफ्टी नाइन और हमें चाहिए फोर डिजिट नंबर तो ये तो गलत हो गया। तो अब हम क्या करेंगे? We will start with the next smallest digit which is five. Five को लिखेंगे, अब ज़ीरो को हम दो बारी यूज़ करेंगे। ज़ीरो ज़ीरो और फिर लिख देंगे नाइन। तो ये बन गया हमारा smallest number five zero zero nine. C part is zero four nine. तो यहाँ ये तीन डिजिट्स हैं और इनमें से हमें किसी भी डिजिट को दो बारी यूज़ करके greatest और smallest four digit number form करने हैं। तो greatest फोर डिजिट नंबर बनाने के लिए हम सबसे बड़े डिजिट को दो बारी यूज़ करेंगे। तो लिखते हैं नाइन नाइन फोर ज़ीरो। तो ये बन गया हमारा greatest number. अब स्टूडेंट्स स्मॉलेस्ट बनाने के लिए अगर मैं सबसे छोटे डिजिट को लिखती हूँ ज़ीरो ज़ीरो फोर नाइन, तो ये क्या बना? ये तो सिर्फ़ टू डिजिट नंबर ही बना और हमें चाहिए फोर डिजिट नंबर, तो ये रॉन्ग है। तो इसके लिए हम नेक्स्ट स्मॉलेस्ट डिजिट से स्टार्ट करते हैं which is four. Now we will use zero twice.
Next we will write nine. So this is the smallest number four zero zero nine. तो स्टूडेंट्स आपने आई एम श्योर आपने ध्यान दिया है कि जहां भी जीरो डिजिट हमें प्रोवाइडेड है हमें वहां कैसे smallest number को क्रिएट करना है। अब डी पार्ट में हमें ये तीन डिजिट्स गिवन हैं एट फाइव वन, तो इन्हें यूज करके greatest और smallest four digit number create करें। सबसे पहले क्या आएगा? एट, फिर हम दोबारा एट को रिपीट करेंगे, फिर लिखेंगे फाइव और फिर one. So eight eight five one is the greatest number. और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट के, अब smallest four digit number create करने के लिए हम सबसे छोटे डिजिट को दो बार यूज करेंगे। So we will write one one five eight. So this is the smallest number one one five eight. Now let's move to question number three. Question is, make the greatest and the smallest four digit numbers using any four different digits with conditions as given. Students, ये क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन में, ये स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें कोई भी चार डिजिट्स यूज करने हैं, पर वो डिफरेंट डिजिट्स यूज करने हैं, यानी हम डिजिट को रिपीट नहीं कर सकते। हमें कोई डिजिट्स नहीं गिवन है, हमें कोई भी चार डिजिट्स यूज करके greatest और smallest four digit number create करना है, पर यहाँ पे हमें कुछ कंडीशन गिवन है। जैसे कि इसके ए पार्ट में कंडीशन गिवन है कि digit seven is always at ones place. इसका मतलब है कि डिजिट सेवन जो होगा वो हमेशा वंस प्लेस पे होगा। तो greatest और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाने के लिए हमें डिजिट सेवन को हमेशा वंस प्लेस पे रखना होगा। तो स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि greatest and smallest number create करने के लिए हम डिजिट सेवन को वंस प्लेस पे फिक्स कर देते हैं, दोनों ही greatest और smallest number पर। अब greatest four digit number form करते हैं। उसे फॉर्म करने के लिए हमें सबसे बड़ा डिजिट लेना होगा। वो क्या होता है? नाइन। अब नाइन से छोटा क्या होता है? एट। और एट से छोटा क्या होता है? सेवन। पर सेवन तो हमने फिक्स कर दिया है और हम रिपीट भी नहीं कर सकते किसी डिजिट को। तो सेवन से छोटा क्या होता है? सिक्स। तो सिक्स लिखेंगे हम इधर। तो ये बन गया हमारा greatest number nine eight six seven. Condition भी फुलफिल हो गई है। सेवन कहाँ है? वंस प्लेस पे, राइट।
अब हम स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाते हैं। उसके लिए हम सबसे स्मॉलेस्ट डिजिट से स्टार्ट करते हैं। वो क्या होता है? ज़ीरो। पर स्टूडेंट्स अगर हम ज़ीरो लिख देंगे तो फिर क्या बन जाएगा वो? वो तो थ्री डिजिट नंबर बन जाएगा और हमें बनाना है फोर डिजिट नंबर। सो हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट स्मॉलेस्ट डिजिट से, वो होता है वन। अब वन के बाद हम ज़ीरो लिखेंगे। अब ज़ीरो और वन आ गया है तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा? टू। और लास्ट में हमें सेवन लिखना ही है। तो ये बन गया हमारा smallest number one zero two seven. So this is the smallest four digit number. अब बी पार्ट में हमें कंडीशन गिवन है, digit four is always at tens place, यानी जो डिजिट फोर है वो हमेशा टेंस प्लेस पर होना चाहिए। तो greatest और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाने के लिए सबसे पहले हम टेंस प्लेस पर डिजिट फोर को फिक्स कर देते हैं। अब greatest number बनाते हैं। greatest number बनाने के लिए सबसे greatest डिजिट से स्टार्ट करेंगे, वो है नाइन। नाइन से छोटा एट और एट से छोटा क्या होगा? सेवन। अब फोर हमने यहाँ लिखा हुआ है तो वंस प्लेस पर सेवन लिख देते हैं। तो greatest number बना नाइन एट फोर सेवन। अब स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाते हैं। उसके लिए हम स्मॉलेस्ट डिजिट को लिखेंगे यहाँ। स्मॉलेस्ट डिजिट तो ज़ीरो होता है, पर स्टूडेंट्स अगर हम इधर ज़ीरो लिख देंगे तो वो तो थ्री डिजिट नंबर बन जाएगा, तो इसलिए नेक्स्ट स्मॉलेस्ट डिजिट लिखते हैं जो है वन। अब वन के बाद हम लिखेंगे ज़ीरो। अब ज़ीरो और वन लिख लिया है तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा? टू। तो हमारा smallest number बना one zero four two. Let's move to C part. यहाँ हमें कंडीशन गिवन है digit nine is always at hundred place. तो यहाँ पे greatest और स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर बनाने के लिए हम डिजिट नाइन को हंड्रेड प्लेस पर फिक्स कर देंगे। अब आइए greatest फोर डिजिट नंबर बनाते हैं। greatest number नाइन तो फिक्स हो गया है, तो उससे छोटा नंबर क्या होता है? छोटा डिजिट एट, तो यहाँ लिखेंगे एट और एट से छोटा क्या है? सेवन और सेवन से छोटा six. So eight nine seven six is the greatest number. अब smallest number बनाते हैं। जैसे कि हमने पहले दो पार्ट्स में किया, जीरो नहीं लिख सकते, हम लिखेंगे इधर next smallest digit which is one.
और यहाँ क्या लिखेंगे? ज़ीरो और ज़ीरो और वन के बाद हम लिखेंगे टू तो नंबर बना one nine zero two this is the smallest number अब डी पार्ट में कंडीशन है digit one is always at thousands place तो डिजिट वन को हम फिक्स कर देंगे थाउजेंड्स प्लेस पर। और greatest four digit number बनाएँगे स्टार्ट करेंगे greatest डिजिट नाइन से, उसके बाद एट और फिर सेवन तो one nine eight seven is the greatest number here और smallest four digit number बनाने के लिए वन तो है ही फिक्स्ड उसके बाद हम लिखेंगे zero then two and next is three. So one zero two three is the smallest number.